आप देख रहे हैं ESPN cricinfo match day. बात कर रहे हैं हम मैच नंबर 42 की जो खेला जाएगा अफगानिस्तान और वेस्ट इंडीज के बीच। वैसे तो ये डेड रबर है क्योंकि दोनों टीमें सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर हो गई हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ हासिल करने के लिए दोनों टीमों के पास है। खासतौर पर अफगानिस्तान के बारे में बात करें तो ये चाहेंगे कि ये वर्ल्ड कप से जब वो वापस अपने देश लौटे तो कम से कम एक जीत के साथ लौटे। पिछले वर्ल्ड कप में कम से कम एक मुकाबला उन्होंने जीता था, यहां पर वो करने में कामयाब नहीं रहे हैं। ये आखिरी मुकाबला है अफगानिस्तान और वेस्ट इंडीज का। वेस्ट इंडीज का भी देखिए शुरुआत बहुत शानदार की उन्होंने इस टूर्नामेंट की, पाकिस्तान को हराया, उसके बाद लगातार सात मैच वो हार गए हैं इस टूर्नामेंट में। आप देख रहे हैं ESPN cricket for match day, Nikhil Naz मेरे साथ अजीत अगरकर। अजीत, आ, सबसे पहले अगर हम पॉजिटिव के बारे में बात करें तो एक पॉजिटिव दोनों टीमों के लिए ये है, दोनों टीमें तीन करीबी मुकाबले हारी हैं, बहुत आखिरी ओवर तक जाने वाले मैच, तो ये तो तय है कि एक टीम अब करीबी मैच हारेगी नहीं इसके अंत में,
अनलेस बारिश हो गई तो।
हाँ तो हाँ
तो नहीं, आई थिंक हमने देखा कि जो जो आगे बढ़ती है, आगे आगे के राउंड तक पहुंचती है टीम, वो कंसिस्टेंसी दिखाती है और बड़े मोमेंट्स में अच्छी खेलती है। तो एक तरीके से अब हम कह सकते हैं कि तीन क्लोज मैच हारे, आ, लेकिन दूसरे दूसरा दूसरी तरीके से ये ऐसे देख सकते हैं उसको कि क्योंकि उनका परफॉर्मेंस बड़े मोमेंट्स में अच्छा नहीं रहा है, इस वजह से वो क्लोज मैचेस हारे। और वेस्ट इंडीज़ खास करके अफगानिस्तान से हम उम्मीद नहीं कर रहे थे कि सेमीफाइनल्स के आसपास कहीं पहुंचेंगे, लेकिन बेहतर परफॉर्मेंस की ज़रूर उम्मीद थी। लेकिन वेस्ट इंडीज़ जो उनकी टीम ऐसे लग रहा था पेपर पे, आई थिंक हमारी उम्मीदें ज़्यादा थी। उनकी टीम वनडे cricket के लिए अभी तक मुझे लगता नहीं तैयार है कि एक नौ मैचेस में कंसिस्टेंसी दिखा के सेमीफाइनल के लिए चैलेंज करे।
चलिए, उम्मीदें जो वेस्ट इंडीज़ की टीम से थी उस पर तो वो खरा नहीं उतर पाए, लेकिन एक खिलाड़ी ज़रूर करने में वो कामयाब रहा है, उसका नाम है निकोलस पूरन। पिछले मैच में उन्होंने शतक जड़ा। हाँ हाँ, उनकी टीम ज़रूर हार गई, लेकिन उन्होंने जब शतक जड़ा उसके बाद उनका अगर आप औसत देखें इस वर्ल्ड कप में बहुत ही शानदार हो गया निकोलस पूरन का। और अगर आप वेस्ट इंडीज़ के सारे बल्लेबाजों पर नज़र डालें वर्ल्ड कप में, ये देखिए सात पारी वो खेल चुके हैं, उनके रन देखिए, औसत भी इतना शानदार है और उनका प्रदर्शन इस वर्ल्ड कप में बहुत शानदार। इसलिए भी मैं कह रहा हूं पूरे इतिहास में वेस्ट इंडीज क्रिकेट के अगर आप वर्ल्ड कप में प्रदर्शन देखें तो इनका जो औसत है वो टॉप पांच बल्लेबाजों में भी आता है। ये तो एक पॉजिटिव उनके लिए गया है, अब ऐसा लगता है इनको आगे चांस भी लगातार मिलता रहेगा। लेकिन शे होप एक ऐसे नाम है, हेटमायर ऐसे नाम है, फ्लैशेस ऑफ ब्रिलियंस देखने को मिला है, लेकिन ऐसी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं दिखने को मिली अभी तक।
आ, बहुत बड़ा पॉजिटिव है निकोलस पूरन, और जिस तरीके से वो खेले पिछले मैच में ऑलमोस्ट जिता दिया था वेस्ट इंडीज़ को श्रीलंका के खिलाफ। अब आप देख सकते हैं उनकी औसत, उनका स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा है और एक कॉन्फिडेंस बहुत देगा उनको वैसी innings. I think Shai Hope और हेटमायर जैसे आपने कहा, उनसे भी ज़्यादा उम्मीदें थी उनको। एवन लुइस एक दूसरे प्लेयर है जो यंग प्लेयर है जो आगे चल के वेस्ट इंडीज़ को अच्छा सर्व कर सकते हैं। तो उनके पास प्लेयर्स है इस वक्त, कितने जल्दी सीखते हैं और कितने जल्दी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं टीम को जिताने की, उस पर उनका अगले वर्ल्ड कप का परफॉर्मेंस शायद निर्भर करेगा। इस वक्त हम देख रहे हैं कि छोटे बैचेस में अच्छे खेलते हैं, पूरे पचास ओवर उनकी गेंदबाजी देखे या उनकी बल्लेबाजी, उनका परफॉर्मेंस 50 ओवर पूरा पूरी कंसिस्टेंसी हमने वर्ल्ड कप में देखी नहीं है, क्योंकि बहुत गलत शॉट गलत समय पे टी इसलिए टी ट्वेंटी में अच्छा खेलते हैं क्योंकि 120 बॉल ही होते हैं, यहाँ 300 बॉल होते हैं दोनों गेंदबाजी और बल्लेबाजी में, तो उन्हें जल्दी सीखना होगा। लेकिन उनके पास प्लेयर्स ज़रूर है, यंग प्लेयर्स है जो आगे चल के अच्छे बन सकते हैं। अब वो हमें देखना होगा अगले चार सालों में कि वो जो हमारी उम्मीद है वो उन वो उतने रिस्पॉन्सिबल बन पाते हैं कि नहीं।
क्योंकि आप यंग प्लेयर्स के बारे में बात कर रहे हैं, हमने बल्लेबाजों के बारे में बात की तो एक यंग गेंदबाज के बारे में भी बात कर लेते हैं जो स्टैंड आउट परफॉर्मर रहा है वेस्ट इंडीज के लिए, वो है शेल्डन कॉट्रल। आप उनको देखें, उन्होंने आठ पारियों में बारह विकेट निकाले हैं, औसत उनका शानदार है, इकोनॉमी भी शानदार है। यहाँ पर अफसोस की बात ये रही वेस्ट इंडीज़ के लिए कि इन्होंने तो विकेट निकाले, पहले दस ओवर में भी बहुत निकाल रहे हैं, पर बाकी जो गेंदबाज कीमा रोच, ओशेन थॉमस, उनसे जैसी उम्मीद की गई थी वो नहीं इनका साथ दे पाए।
आई थिंक थोड़ा सा कहीं ना कहीं थोड़ा एक लीडरशिप का भी दोष है। जैसे हमने देखा कि कॉटरल पे हमेशा भरोसा था उनका, विकटें निकालेंगे। पिछले मैच में हमने देखा कि उनको विकटें नहीं मिली तो कोई गेम प्लान नहीं था होल्डर का। कभी खुद आते थे नई गेंद से डालने, कभी जल्दी फर्स्ट चेंज खुद आते थे। ओशेन थॉमस जिनका अच्छा फॉर्म हमने शुरू में देखा, थोड़े से कंफ्यूज लग रहे थे मुझे कि क्या लेंथ डालनी है, कि छोटी गेंद से ही अटैक करना है या लेंस चेंज करनी है, आगे करनी है। और एक बार आपका रिदम चले जाए गेंदबाज करके तो शायद वनडे cricket या टी ट्वेंटी बहुत मुश्किल हो जाता है वापस लाना, जब आप रन आपके खिलाफ रन स्कोर हो रहे हैं। तो लीडरशिप मुझे लगता है और थोड़ी बेहतर होनी चाहिए डिसीजन मेकिंग में होल्डर की, और क्योंकि इनके पास यंग बॉलर्स है, कॉट्रल है, ओशेन थॉमस बहुत टैलेंटेड है, गेब्रियल हमने देखा नहीं उतना वनडे cricket में अभी तक, हाँ। लेकिन उनके पास एबिलिटी ज़रूर है। कीमा रोच अनुभव वाले गेंदबाज है उनके पास, तो गेंदबाजी है उन उनके पास, कोई गाइडेंस चाहिए थोड़ा आई थिंक मुझे लगता है ये गेंद नए गेंदबाजों को खास करके और और लीडरशिप थोड़ी सी बेहतर होना और ज़रूरी है, शायद ये टीम बेहतर खेलने लगेगी।
चलिए हमने पॉजिटिव्स के बारे में बात की, क्या है वो तुरुप के, के जो वेस्ट इंडीज के पास मौजूद हैं। अब नजर डालते हैं अफगानिस्तान टीम की तरफ, और उनके पास भी कुछ खतरनाक खिलाड़ी जरूर हैं। पिछले कुछ मुकाबलों में उन्होंने बहुत ही कड़ी टक्कर दी है टीमों को, चाहे वो भारत हो या फिर पाकिस्तान हो। देखते हैं उनके सलामी बल्लेबाजों को, देखते हैं अभी इस वक्त कैसा उनका प्रदर्शन रहा है। और सबसे ऊपर इस वक्त कप्तान है गुलबदीन नायब, जिनका औसत है इकतीस का। उनके अलावा कोई भी सलामी बल्लेबाज, रहमत शाह का भी करीब तीस का है, बाकी जो सलामी बल्लेबाज है वो उतना रन नहीं बना पा रहे। अजीत, इनकी बहुत आलोचना हुई थी कप्तान की पाकिस्तान के मैच के बाद की बैटिंग भी अब ये पहले करने लगे हैं, ओपनिंग ओवर भी ये पहले करते, लास्ट ओवर भी ये करते, लेकिन अब क्या करें, वो आंकड़े भी दिखा रहे हैं कि वो रन बना रहे हैं, अब उससे कोई ऑप्शन नहीं है।
रन बना रहे कंपेयर टू अदर्स, जितने टीम को चाहिए शायद उतने नहीं बना रहे। थोड़ा सा स्कूल cricket वाला आ, मामला हो गया कि आप कप्तान हो तो आप गेंदबाजी भी पहले देखिए वो वो ज़रूर चाहते होंगे कि टीम जीते, जब कप्तान है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और भी होती है, तो आप जो अच्छा डिसीजन चाहिए टीम के लिए वो ही लेने लेने की कोशिश करते हैं। कभी कभी वो काम नहीं करता। आई थिंक ये सबसे डिसअपॉइंटिंग टीम रही है। I mean south Africa हम कह सकते हैं क्योंकि साउथ अफ्रीका से उम्मीदें ज़्यादा थी, लेकिन जिस तरीके का प्रोग्रेस हमने Afghanistan का देखा है पिछले कुछ सालों में, उससे उनका परफॉर्मेंस इस बार थोड़ा सा, उनकी फाइट थोड़ी कम नज़र आई। पिछले कुछ गेम्स में जब विकटें थोड़ी स्पिन लेने लग गई और उनके थोड़े रन बन गए तो वापस वो Afghanistan टीम हमें दिखाई दी जो हमने देखा है उनका प्रोग्रेस। तो अच्छा है उनके कॉन्फिडेंस के लिए अगर वो फिनिश अच्छा करे और अगर एक और जीत मिल सकती है उनको West Indies के खिलाफ तो और भी अच्छा होगा। लेकिन आ, ये थोड़ी सी टीम है जिनको इन, इनके लिए बहुत मुश्किलें भी है क्योंकि इनका कोई स्ट्रक्चर नहीं है अपने यहाँ डोमेस्टिक स्ट्रक्चर, तो शायद मुश्किलें होती है गेम जल्दी सीखने को। अ, अगले अगले चार साल इनके लिए बहुत चुनौती होगी क्योंकि नए प्लेयर्स आने लग गए और कितना डेवलप होते हैं जल्दी, और जल्दी होना ज़रूरी है क्योंकि हम देख सकते इस वर्ल्ड कप में खास करके उनकी बल्लेबाजी हम देख सकते थे कि स्ट्रगल कर रही थी क्योंकि अच्छे गेंदबाज थे, थोड़ी गति थी गेंदबाजों के पास और इन कंडीशंस में उन्होंने थोड़ा सा स्ट्रगल किया। तो उम्मीद यही होगी उनकी भी कि आखिरी मैच अच्छा फिनिश करे क्योंकि West Indies इस वक्त शायद वो निकोलस पूरन की इनिंग्स अगर आपने छोड़ दी श्रीलंका के खिलाफ तो शायद इनसे और ख़राब खेल रही है इस वक्त।
हाँ, चलिए ये बहुत दिलचस्प होगा। लेकिन हम एक ऑलराउंडर की बात कर रहे थे, दूसरे ऑलराउंडर की बात करते हैं। Afghanistan के एक का नाम है नाइब तो दूसरे का नाम है नबी। मोहम्मद नबी की यहाँ पर बात हो रही है, उनका कैसा प्रदर्शन रहा है? ये कंसिस्टेंट रहे हैं खिलाड़ी दोनों। आप गेंद के साथ देखें, उन्होंने विकेट लगातार चटकाई हैं, रन भी बनाए हैं, शायद उतने नहीं जितनी उम्मीद की जाए, लेकिन भारत के खिलाफ ज़रूर उन्होंने अर्धशतक लगाया था। इनका जो प्रदर्शन है वो तो अच्छा हो रहा है, लेकिन सबसे मुझे लगता है बड़ा पॉजिटिव Afghanistan का है मुजीब का फॉर्म में आना। शुरू में वो बिल्कुल नहीं विकेट ले पा रहे हैं, लेकिन पिछले तीन मुकाबलों में जब से वो फॉर्म में आए हैं टीम बहुत अच्छा कर रही है।
आई थिंक थोड़ा कंडीशंस का भी फ़र्क पड़ा है। हम नबी के अगर नंबर्स देखें तो होना भी चाहिए, इतना इतना अनुभव है उनके पास, क्वालिटी है, आईपीएल में भी इतना अच्छा करते हैं जब भी मौका मिलता है तो नबी से हमेशा उम्मीद होगी उनकी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी ले, चाहे गेंदबाजी में हो बल्लेबाजी में। मुजीब का फॉर्म अच्छा है उनके लिए, थोड़े कंडीशन स्पेसिफिक हो गया है कि नई गेंद से क्योंकि करते हैं, जब भी आप बॉल बॉल ग्रिप करता है सरफेस को तो बहुत डेंजरस गेंदबाज हो जाते हैं। तो शायद कंडीशंस ने थोड़ा सा फ़र्क किया है पिछले तीन गेम्स में। और जैसे Afghanistan के बल्लेबाजों ने खेला है तो थोड़ा उनको मौका मिला है कि थोड़े रन थे पाकिस्तान के खिलाफ भी कि अटैक कर पाए या अपनी अपने हिसाब से गेंदबाजी कर पाए। जब आप रन कम बनाते हो तो शायद आप पे दबाव कम होता है कि हर बार विकेटें लेने की कोशिश करते हो और वो होता नहीं जब पिच में मदद ना हो। तो पिच में जब मदद हुई है, शायद धूप जब निकल आई है, बॉल ग्रिप हुआ है और मुजीब अपना असली टैलेंट दिखा पाए।
चलिए, Afghanistan के क्या 11 खिलाड़ी होने चाहिए? हमने अजीत अगरकर से पूछा था, उन्होंने चुनी है अपने ये 11 खिलाड़ियों की टीम। मैंने देखा है आपने कोई फेरबदल नहीं किया है, शायद आपको एक फोर्स चेंज करना पड़े। हामिद हसन हमने देखा पाकिस्तान के खिलाफ हैमस्ट्रिंग में उनकी कोई प्रॉब्लम थी, दो ही ओवर डाले, किसको लेकर आएंगे फिर?
आई थिंक ज़ादरान को वापस uh, लाना होगा क्योंकि उनके पास ज़्यादा विकल्प भी है नहीं। I think Hamid Hasan uh, अगर फिट हुए तो मैंने उनका नाम रखा हुआ है क्योंकि बहुत साल से उनके लिए खेल रहे हैं और एक ऐसे तेज़ गेंदबाज है जिनके पास थोड़ी गति है, तो अगर फिट ना हुए तो शायद ज़ादरान को वापस ले आए, लेकिन उनके बल्लेबाजी पे सब निर्भर करेगा। अगर वो बल्लेबाजी अच्छी कर सकते हैं तो फिर उनके गेंदबाजों को थोड़ा मौका मिलता है। पहले गेंदबाजी आए तो वेस्ट इंडीज़ पे प्रेशर कैसे रख सकते हैं और ज़्यादा रन नहीं बनाने देना ज़रूरी होगा, क्योंकि हमने देखा है इस इस टूर्नामेंट में उनकी बल्लेबाजी ने थोड़ा स्ट्रगल किया।
चलिए, अगर हामिद हसन फिट नहीं होते तो दौलत ज़ादरान है अफगानिस्तान के पास, एक युवा गेंदबाज भी आए हैं उनके पास, सईद शिरजाद जो कि बाएं हाथ के तेज़ गेंदबाज हैं, वो भी एक विकल्प है। क्या अफगानिस्तान उनको एक मैच खिलाना चाहेगी, वर्ल्ड कप का अनुभव देना चाहेगी, ये देखना होगा। चलिए वेस्ट इंडीज़ की टीम के बारे में अब हम बात कर लेते हैं, उनके ग्यारह खिलाड़ी क्या होने चाहिए, इसमें भी आपने कोई फेरबदल नहीं किया है। आप शैनन गेब्रियल को रखना चाहते हैं अभी भी उस प्रदर्शन के बाद?
अगर कीमा रोच फिट हुए तो शैनन गेब्रियल के जगह कीमा रोच को वापस ज़रूर लाना चाहेंगे।
अच्छा, आप लाएंगे।
एक तो कंट्रोल देते हैं वो गेंदबाजी में थोड़े से अलग है, बाकी गेंदबाजी नई गेंद को स्विंग करवाते हैं थोड़ा, और हमने देखा कि गेब्रियल अग्रेसिव हो सकते हैं लेकिन इरेटिक भी हो सकते हैं कि पिछले मैच में देखा और पिछले मैच उन, उनसे दस ओवर भी नहीं करवा पाए होल्डर। तो अगर रोच फिट हुए तो उनको ज़रूर खेलना चाहिए। लीड्स में मैच है, नहीं तो एक एशली नर्स को भी ला सकते थे कि दो स्पिन गेंदबाज खिला सकते थे, लेकिन लीड्स में उतनी मदद होती नहीं। अगर हुई मदद पिच से, अगर देखी ड्राई पिच, तो शायद वो एक विकल्प हो सकता है उनके पास, लेकिन इस वक्त मुझे नहीं लगता ज़्यादा ज़्यादा ऑप्शन है। एवन लुइस का पता नहीं फिटनेस ठीक है या उनकी तबीयत ठीक है। ड्वेन ब्रावो एक है जिनको खिला सकते हैं, लेकिन आखिरी मैच है। आई थिंक जो टीम इस वक्त खेल रही है और युवा खिलाड़ी है कि शाई होप या हेटमायर, निकोलस पूरन ने तो अच्छा किया है, उनको और एक मौका दे तो उन, उनको उनका एक्सपीरियंस और बढ़ सकता है आगे जा आगे, आगे जाने के लिए।
चलिए, हम अलग अलग चीज़ों पे नज़र डाल रहे हैं, क्या वो चीज़ें हो सकती हैं जिससे इस मैच में रोमांच आ सकता है। एक चीज़ है अजीत अगरकर, वो ये है कि क्रिस गेल जो बहुत ही बड़े बल्लेबाज हैं, उनका आखिरी आईसीसी टूर्नामेंट की ये पारी हो सकती है। भारत में तो आएंगे उन्होंने कहा है, लेकिन लगता नहीं अब कोई वर्ल्ड कप खेलेंगे अगले उतने चार साल तक, पता नहीं रहेंगे या नहीं।
आई आई थिंक उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए हम रुकेंगे, क्या बोलते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने आप को भारत के खिलाफ तो सिलेक्ट कर लिया है जब भारत वहाँ जा रही है।
हाँ, तो आपको लगता है अगले वर्ल्ड कप तक आएंगे?
आ, मुश्किल लग रहा है।
नहीं, मुश्किल है।
आई मीन कभी किसी को पता नहीं आगे जा चलकर क्या होता है, लेकिन जब थर्टी नाइन के ऑलरेडी है और मुश्किल लग रहा है। फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप खेलना मुश्किल लग रहा है। बहुत बड़े प्लेयर रह चुके हैं, इतने इतने सालों से वेस्ट इंडीज़ के लिए खेल रहे हैं, तो जैसे आपने कहा शायद एक एक आखिरी इनिंग वर्ल्ड कप में उनकी देखने मिले।
हाँ,
अफगानिस्तान उम्मीद करेंगे कि वो ना हो, लेकिन अगर देखने मिले तो न्यूट्रल्स जो है या वेस्ट इंडीज़ फैंस है उनको और मज़ा आएगा इस इस मैच में।
हाँ, हाँ, फैंस तो ज़रूर देखना चाहेंगे एक अच्छी पारी क्रिस गेल से, लेकिन अगर हम इन दोनों टीमों के बारे में बात करें, उनके कैसे प्रदर्शन रहे हैं एक दूसरे के खिलाफ, वो आप देख सकते हैं आंकड़े। और वनडे cricket में आप देखें इन्होंने पाँच मैच खेले हैं, Afghanistan तीन जीता है, वेस्ट इंडीज़ एक और एक मैच बिना नतीजे के ख़त्म हो गया था। पिछले साल इनके जब वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स चल रहे थे तो दोनों मैच में वेस्ट इंडीज़ को हराया था Afghanistan ने, तो क्या थ्री इन रो हैट्रिक करने की काबिलियत है Afghanistan के पास?
काबिलियत ज़रूर है और इस, मैंने जैसे पहले कहा कि इस वक्त शायद उनका फॉर्म वेस्ट इंडीज़ से थोड़ा सा बेहतर है। I think West Indies थोड़ा सा डीमोरलाइज लग रही है कि बाहर हो गई है सेमीफाइनल के रेस से दो मैच पहले ही। उनके परफॉर्मेंस में वो थोड़ा सा पता चल रहा है कि जितने प्लेयर्स आई थिंक फिनिश जितना अच्छा होना चाहिए वो हो नहीं रहा है और Afghanistan के तीन गेम्स अब क्लोज हो चुके हैं, तो शायद उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा ज़्यादा होगा। लेकिन अगर इस वक्त आप दोनों टीमों को कंपेयर करें तो फिर भी वेस्ट इंडीज़ के पास ज़्यादा मैच विनर्स है, ज़्यादा क्वालिटी है दोनों टीमों के को कंपेयर करें तो। और अगर वेस्ट इंडीज़ अच्छा खेलते हैं तो उन्हें आराम से जीतना चाहिए, लेकिन Afghanistan का फॉर्म थोड़ा सा इस वक्त बेहतर है वेस्ट इंडीज़ से। I think West Indies को खुद को लिफ्ट करना होगा और एक युवा खिलाड़ी जो निकोलस पूरन है उनका एग्जाम्पल फॉलो करना होगा जिस तरीके से उन्होंने पीछे पिछले गेम में खेला।
बहुत बहुत शुक्रिया अजीत हमारे साथ चर्चा करने के लिए। इस बीच हम आपको ये भी याद दिला दें कि अब अपने गूगल होम और गूगल असिस्टेंट से cricket की जानकारी हिंदी में भी पाएं। साथ ही हर दिन अंग्रेजी में cricket न्यूज़ सुनने के लिए कहें okay Google play news from E S P N cricinfo. बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। आप देख रहे थे E S P N cricinfo match day.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन यानी इस घंटी पर क्लिक कीजिए।